हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने चैनल लास्ट क्लास में। अगर आप भी 2023 में मैट्रिक का बोर्ड परीक्षा देने जा रहे हैं तो हम यहाँ पे विज्ञान यानी साइंस के 20 Objective Question देंगे और आपको 20 में से 20 सही करके दिखाना है। अगर आपका 20 में से 20 सही हो जाता है तो आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी चल रही है और बिल्कुल ऐसी तैयारी आपको परीक्षा के दिन तक करना है। अगर आपका 20 में से अगर 15 प्लस भी सही होता है तो समझिए आपकी तैयारी काफ़ी अच्छी है, और जिनका 15 से नीचे सही होगा तो उनको और यहाँ पे तैयारी करने की ज़रूरत होगा मन लगा के। तो इस 20 प्रश्न को आपको बिल्कुल शुरू से लेकर अंत तक सॉल्व करना है और वीडियो के लास्ट में आपको बताना है कि आपका 20 प्रश्नों में से कितना सही हुआ। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आपको 10वीं की काफ़ी अच्छी तरीके से तैयारी करनी है तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है सतासी नवासी तीस तिहत्तर जीरो चार। इस पे आपको बोलना है कि सर मुझे ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो हम आपको ग्रुप में जोड़ देंगे। तो चलिए शुरू करते हैं पहले नंबर प्रश्न से। तो पहला नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन अधातु है। इसमें से आपको बताना है कि कौन अधातु है। तो आप सभी को पता है कि जो हीरा होता है ये अधातु होता है। डी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो हीरा होता है ये किसका अपरूप होता है, तो जो हीरा होता है ये कार्बन का अपरूप होता है, इसे आपको याद रखना है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि विद्युत का सर्वोत्तम चालक कौन सा होता है, तो विद्युत का सर्वोत्तम चालक चांदी होता है, इसे आपको याद रखना है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि सोना किसमें घुलता है, तो जो सोना होता है ये अम्ल राज में घुलता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दो नंबर। दो नंबर प्रश्न है कि टार्टरिक अम्ल किसमें पाया जाता है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि टार्टरिक अम्ल किसमें पाया जाता है, तो जो टार्टरिक अम्ल होता है ये इमली में पाया जाता है। सी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि दूध और दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। टमाटर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। और सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है, मैलिक अम्ल पाया जाता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। मात्र यहाँ पे हम आपको 20 Objective Question देंगे और आपको 20 में से 20 सही करके दिखाना है। तो आप लोग वीडियो को एकदम शुरू से लेके अंत तक देखिएगा और 20 में से 20 आप लोग सही करके दिखाइएगा। अगर आप लोग 2023 में मैट्रिक का परीक्षा देने जा रहे हैं, आप लोग मैट्रिक में हो या इंटर में हो, आपका अब एग्जाम पैटर्न बदल चुका है, पूरा ऑब्जेक्टिव का एग्जाम पैटर्न आपका पूरा बदल चुका है। तो जैसे ही क्लास खत्म होगा हम अपने व्हाट्सएप ग्रुप में एक पोस्ट डालेंगे जिसमें बताएंगे कि अब 2023 में कितना Objective Question पूछा जाएगा और आपका जो सेंटअप एग्जाम होने वाला है 15 नवंबर से, तो उसमें भी कितना Objective Question पूछा जाएगा।
बच्चों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी निकल के आई है। तो इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर अंत तक देखना है और हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर जुड़ जाना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है तीन नंबर की, घरों में विद्युत दुर्घटना किसके कारण से होता है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि घरों में विद्युत दुर्घटना किस कारण से होता है, तो उच्च धारा के प्रवाह से होता है, इसे आपको याद रखना है। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और विद्युत दुर्घटना से बचाने के लिए परिपथ में हम क्या लगाते हैं, तो परिपथ में हम फ्यूज लगाते हैं। क्या लगाते हैं? फ्यूज लगाते हैं। और जो फ्यूज तार होता है ये किसका बना होता है, तो जो ये फ्यूज तार होता है ये बना होता है सीसा और टीन का, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है चार नंबर की, मानव नेत्र में कौन सा लेंस पाया जाता है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि मानव नेत्र में कौन सा लेंस पाया जाता है, तो मानव नेत्र में उत्तल लेंस पाया जाता है। यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो ये उत्तल लेंस होता है ये किसका बना होता है, तो जो मानव नेत्र में उत्तल लेंस होता है ये जिलेटिन का बना होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पांच नंबर। पांच नंबर प्रश्न है कि उत्तल लेंस के कितने मुख्य फोकस होते हैं। अब यहाँ पे आपको बताना है कि उत्तल लेंस के कितने मुख्य फोकस होते हैं, तो उत्तल लेंस के दो मुख्य फोकस होते हैं, इसे आपको याद रखना है। ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो उत्तल लेंस होता है ये दोनों किनारों पर पतला होता है और बीच में मोटा होता है, इसे आपको याद रखना है। और जो अवतल लेंस होता है ये दोनों किनारों पर मोटा होता है और बीच में पतला होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न छह नंबर। छह नंबर प्रश्न है कि विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं। काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पे आपको बताना है कि विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, तो वोल्ट मीटर कहते हैं। बी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि विद्युत धारा को मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, तो ए मीटर या आ मीटर कहते हैं। एक प्रश्न अब ये भी पूछा जाता है कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न सात नंबर। सात नंबर प्रश्न है कि निम्न में से किस रंग का उपयोग खतरे के सिग्नल के रूप में किया जाता है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि किसका उपयोग हम लोग खतरे के सिग्नल में करते हैं, किस रंग का उपयोग करते हैं, तो लाल रंग का उपयोग करते हैं। यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और लाल रंग का ही क्यों करते हैं, क्योंकि लाल रंग का जो तरंग दैर्ध्य होता है ये सबसे अधिक होता है। अगर आपसे प्रश्न पूछा जाए कि किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है, तो लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है। अगर और ये भी क्वेश्चन पूछा जाए कि किस रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, तो बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न आठ नंबर।
आठ नंबर प्रश्न है कि पीतल है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि पीतल क्या है, तो जो पीतल होता है ये मिश्र धातु होता है। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न आपसे ये भी पूछा जाता है कि जो पीतल होता है ये किससे मिलकर बना होता है, तो ये तांबा और जिंक से मिलकर बना होता है, इसे आपको याद रखना है। मात्र हम आपको बीस Objective Question देंगे और आपको यहाँ पे बीस में से बीस सही करके दिखाना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न नौ नंबर। नौ नंबर प्रश्न है कि आवेश के प्रवाह के दर को क्या कहते हैं। यहाँ पे आपको बताना है कि आवेश के प्रवाह के दर को क्या कहते हैं, तो आवेश के प्रवाह के दर को विद्युत धारा कहते हैं। यहाँ पे बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न अब आपसे ये भी पूछा जाता है कि विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, तो विद्युत शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है और वाट को डब्ल्यू से सूचित किया जाता है। एक प्रश्न आपसे ये भी पूछा जाता है कि प्रतिरोध का एसआई मात्रक क्या होता है, तो प्रतिरोध का एसआई मात्रक ओम होता है। अगर ये भी आपसे क्वेश्चन पूछ दिया जाए कि प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक क्या होता है, तो प्रतिरोधकता का एसआई मात्रक ओम मीटर होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न दस नंबर। दस नंबर प्रश्न है कि एक उत्तल लेंस होता है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि एक उत्तल लेंस कैसा होता है, तो हम आपको अब भी बताए हैं उत्तल लेंस जो होता है ये दोनों किनारों पर पतला होता है और बीच में मोटा होता है। तो यहाँ पे देखिए किनारों पर पतला बीच में मोटा, तो यहाँ पे ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो दोनों किनारों पर मोटा होगा और बीच में पतला होगा उसे क्या कहेंगे, तो अवतल लेंस कहेंगे। तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न है ग्यारह नंबर। ग्यारह नंबर प्रश्न है कि शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है। यहाँ पे आपको बताना है कि शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, तो शुद्ध जल का पीएच मान सात होता है। सी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न आपसे ये भी पूछ लेता है कि रक्त का पीएच मान कितना होता है, तो रक्त का पीएच मान सात दशमलव चार होता है, इसे आपको याद रखना है। और दूध का पीएच मान कितना होता है, तो छः होता है, इसे आपको याद रखना है। और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का पीएच मान कितना होता है, तो दस दशमलव पाँच होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न बारह नंबर। बारह नंबर प्रश्न है कि क्या कारण है कि अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीला के अपेक्षा काला दिखाई देता है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको बताना है कि क्या कारण है कि अंतरिक्ष यात्री को आकाश नीला की अपेक्षा काला दिखाई देता है, तो वहाँ पे वायुमंडल नहीं होता है, और जब वायुमंडल नहीं होता है तो उसमें कोई भी रंग का प्रकीर्णन नहीं होता है, और जब किसी भी रंग का प्रकीर्णन नहीं होता है तो अंतरिक्ष से आकाश देखने पर कैसा दिखाई देता है, तो काला दिखाई देता है, इसे आपको याद रखना है। अब यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि अपने वायुमंडल में किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, तो नीले रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न तेरह नंबर। तेरह नंबर प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा पर्यावरण के लिए अनुकूल नहीं है। अब इसमें से आपको बताना है कि कौन पर्यावरण के लिए अनुकूल नहीं है। तो यहाँ पे देखिए कार से चलना ये पर्यावरण के लिए अनुकूल नहीं है, क्योंकि कार से धुआं निकलता है। अब देखिए कार से जो धुआं निकलता है इसमें कौन सा गैस निकलता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड, जो वायुमंडल के लिए और मानव के लिए काफ़ी खतरनाक होता है। तो इसे आपको याद रखना है कि जो कार के धुआं होता है, यानी मोटरसाइकिल का भी धुआं हो सकता है, यानी जो वाहन के धुआं होते हैं उसमें कौन सा गैस पाया जाता है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। और कार से चलना ये पर्यावरण के लिए अनुकूल नहीं होता है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है चौदह नंबर की मनुष्यों का वृक्क संबंधित है किससे? अब यहाँ पे आपको बताना है कि जो मनुष्यों का वृक्क यानी किडनी होता है ये किससे संबंधित होता है? तो ये उत्सर्जन से संबंधित होता है। सी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और जो मनुष्य का वृक्क होता है इसका आकार कैसे कैसा होता है? तो बिल्कुल सेम के बीच की तरह होता है। और किडनी मनुष्यों में कितना पाया जाता है? तो दो पाया जाता है। अगर जोड़ी में पूछे कि कितनी जोड़ी पाया जाता है तो एक जोड़ी पाया जाता है, इसे आपको याद रखना है। और शरीर का उत्सर्जी पदार्थ क्या होता है? तो यूरिया होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न पंद्रह नंबर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि आहार श्रृंखला में हरे पेड़ पौधे क्या कहलाते हैं? अब यहाँ पे आपको बताना है कि आहार श्रृंखला में हरे पेड़ पौधे क्या कहलाते हैं, तो उत्पादक कहलाते हैं, इसे आपको याद रखना है। बी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और हरे पेड़ पौधे को उत्पादक क्यों कहते हैं? क्योंकि ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, इसीलिए कहते हैं। तो यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए सोलह नंबर, सोलह नंबर प्रश्न है कि दही का जमना किस प्रकार की क्रिया है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि दही का जमना किस प्रकार की क्रिया है, तो दही का जमना किण्वन की क्रिया है, इसे आपको याद रखना है। सी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि दही में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो दही में लैक्टिक अम्ल पाया जाता है। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि दूध में कौन सा अम्ल पाया जाता है, तो दूध में भी लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। मात्र हम आपको 20 Objective Question देंगे और आपको यहाँ पे 20 के 20 आपको सही करके दिखाना है। और हमारे आंसर बताने से पहले आपको यहाँ पे आंसर कमेंट बॉक्स जो लाइव चैट चल रहा है उसमें यहाँ पे आपको भेजना है। जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करते रहिए। सत्रह नंबर क्वेश्चन देखिए कि ओजोन परत किस हानिकारक किरण से हमें सुरक्षा प्रदान करता है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि जो ओजोन परत होता है जिसका रासायनिक सूत्र ओ थ्री होता है, ये किसका किस हानिकारक किरण से हमें यहाँ पे सुरक्षा प्रदान करता है, तो परावैग्निक से करता है। यहाँ पे बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और एक प्रश्न पूछा जाता है कि ओजोन के यहाँ पे परमाणु, यहाँ पे देखिए ओजोन जो होता है ये ऑक्सीजन के कितने परमाणुओं से मिलकर बना होता है, तो ऑक्सीजन के तीन परमाणुओं से मिलकर बना होता है। और एक प्रश्न ये भी आपसे पूछ लेगा कि ओजोन परत को नष्ट कौन कर रहा है, तो सीएफसी गैस कर रहा है, यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैस कर रहा है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। और जो परावैग्निक किरणें हैं इससे कौन सा रोग होता है? तो शरीर में त्वचा कैंसर होता है या चर्म रोग होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन अठारह नंबर। अठारह नंबर प्रश्न है कि किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि किस दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है। तो देखिए उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होती है, ए वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगर उत्तल लेंस भी हो तो उत्तल लेंस का भी जो फोकस दूरी होता है ये धनात्मक होता है। उत्तल दर्पण हो या उत्तल लेंस हो, दोनों की जो फोकस दूरी होता है ये धनात्मक होता है। अवतल दर्पण हो या अवतल लेंस हो, दोनों का यहाँ पे फोकस दूरी क्या होगा? तो दोनों का फोकस दूरी ऋणात्मक होगा, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है उन्नीस नंबर की किस प्रतिबिंब को पर्दे पे उतारा जा सकता है। अब यहाँ पे आपको बताना है कि किस प्रतिबिंब को हम पर्दे पे उतार सकते हैं। तो वास्तविक प्रतिबिंब को हम पर्दे पे उतार सकते हैं, बी वाला आंसर बिल्कुल ही सही हो जाएगा। और काल्पनिक प्रतिबिंब को हम पर्दे पर नहीं उतार सकते हैं। और जो वास्तविक प्रतिबिंब होता है ये उल्टा होता है, इसे आपको याद रखना है। और जो काल्पनिक प्रतिबिंब होता है ये सीधा होता है, तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है। चलिए अंतिम क्वेश्चन देखिए। अंतिम क्वेश्चन है बीस नंबर की एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं। अब यहाँ पे आपको बताना है कि एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं। तो एक वयस्क मनुष्य के बत्तीस दांत होते हैं। सी वाला आंसर यहाँ पे बिल्कुल ही सही हो जाएगा। एक प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि दूध के दांत कितने होते हैं, तो दूध के दांत यहाँ पे बीस होते हैं, तो इसे भी आपको याद रखना है। दांत कितने प्रकार के होते हैं ये भी प्रश्न पूछा जाता है, तो दांत चार प्रकार के होते हैं, इसे आपको याद रखना है। अब आप लोग फटाफट कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपका बीस प्रश्नों में से कितना सही हुआ। जल्दी जल्दी आप लोग कमेंट करके बताइए। सभी बच्चों का हम यहाँ पे कमेंट देख रहे हैं, आप लोग यहाँ पे फटाफट कॉमेंट करके बताइए। बहुत ही बढ़िया, सभी बच्चे यहाँ पे आंसर कर रहे हैं, आप लोग यहाँ पे फटाफट आंसर कीजिए, बहुत ही बढ़िया। तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में। अब अगला क्लास यहाँ पे छः बजे शाम में होगा, काफ़ी महत्वपूर्ण क्लास होगा, तो आप लोग जरूर जुड़िएगा। Thank you for watching, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक अपना ध्यान रखिए, मन लगा के पढ़ाई कीजिए। Take care and bye.